एक विश्वास की बात देखिए गुरुजी मैं रायपूर छत्तिस गड़ की निवासी हूँ अभी दो महाँ पहले इन्होंने अपना नाम सायद इसमें नहीं लिकना भूल गए हूँगी पर जो कहीं बेटी हो तो हाथ ही जरूर हिला देना अगर कहीं बेटी हो तो हाथ हिलाईएगा मैं रायपूर छत्तिस गड़ की निवासी हूँ गुरुजी अभी दो महाँ पहले मैं दो हजार तेविस में मेरी पुत्री के आख में अचानक से दर्द हुआ और कुछ दिनों में उसकी एक आख तिर्ची हो गई जिन्नोंने पत्र लिखा है अगर कहीं बेटी हो तो हाथ हिला सकते जिन्नोंने भी लिखा हो अगर बेटी हो तो हाथ हिला सकते एक आख तिर्ची हो गई और उसे एक आख से दिखाई देना बंद हुए उसे हम तुरंट डाक्टर के पास लेकर गए, डाक्टर ने कई प्रकार की जाचे और बताई और उसे आँख की जाच करने के बाद आया कि उसकी आँख में कैंसर हो गया आँख में कैंसर हो गया, जिसका इलाज तुरंत ही शुरू करना होगा, और हमारे तो पेरो तले जमीन खशक गई गुर्देव, डाक्टरों को दिखाया, सभी जगा पर एक ही बात कही कि इसको आँख का कैंसर हो गया कोई कहे इसको चन्नाई ले जाओ, कोई कह रहा है इसको हैदराबाद ले जाओ, 36 गड़ के सारे डॉक्तरों को राइपुर में दिखाया, सबने कैंसर बताया, हम उसको लेकर कहा जाएं, ये विचार करते करते ही, खिस सोचे कि कहां से धना आएगा, चार साल पहले इसके पिता जी भी सांत हो गए और बेटी की आँख में कैंसर हो गया, कहीं बेटी है, तो हाथ हिला सकती है अगर कहीं बेटी हो, तो अब करें तो करें क्या, खर्चा भी कितना फिर भी सभी लोगों ने कहा कि इसको एहद्रावार ले जाओ, हम उसको एहद्रावार ले गए, डॉक्तर को दिखाया, उन्होंने कहा इसको कैंसर है आँख में, पंदरा दिन के अंदर इसको ऑपरिशन कराना है, पंदरा दिन दिये, हम उस बेटी को लेकर वापिस आगए किसी ने कहा वे काम करते हैं कैंसर तो इसको है 15 दिन का आपरिशन है आख में इसको दिखना बंद होई गया है एक बार चलो अपन सीहोर चलते हैं और हम गुरुदेव सीहोर कुबरिश्वर धाम पहुच गए वहाँ से रुद्राक्ष लिया है कंकर लिया है रुद्राक्ष को पानी में गलाते शिवजी को चड़ाते कंकर का पूजन करते हमने सोचा 15 दिन बाद तो आपरिशन है ही वही शिवजी का चड़ा हुआ जल इसको पीने को देते और इसकी आखों में लगाते बाबा हम क्या वर्णन करें क्या बाबा का हम क्या गुणगान करें गुर्देव हमने बाबा से प्राथना करकर हमारे घर के नजदीक में जो शिवजी मंदिर है वहाँ पर भी जाना प्रारम करा बेल पत्र लाकर इसको देना प्रारम करा इसकी आख में जो कैंसर था हम उसको लेकर पंदरा दिन के बाद जब ले जाने लगे एक दिन बचा तब इसकी आख की रोशनी धीरे धीरे बढ़ना प्रारंब हो गई बाबा का क्या गुरगान करे गुरगे आख की रोशनी बढ़ना प्रारम हुई आख जो तिरची हो गई थी वो धीरे धीरे सीधी होना चालू हुई शाम के चार वज गए दूसरे दिन की हमारी गाड़ी थी ट्रेन थी हमारा वो आख धीरे धीरे शाम को चार वजे तक अपने स्थान पर सही हो गई और उसकी रोशनी बढ़ गई हम जब हेदराबाद इसको ले कर गए तो डॉक्टर ने कहा ना तो इसको कैंसर है ना इसको टीमर है इसका कैंसर ठीक हो गया है